आज की यह वीडियो जो भी हमारे sociology यानी कि समाजशास्त्र वाले छात्र उनके लिए महासंग्राम होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूडेड हैं विद पीडीएफ सहित, तो एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और ये ba 5th semester के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिनका सब्जेक्ट sociology और उनको सेकेंड प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी है, यानी कि समाजशास्त्र का द्वितीय प्रश्न पत्र, ठीक है। यहाँ पर पूरी पूर्व की जानकारी यहाँ पर आपको प्रस्तुत है, पढ़ लीजिए। बीए तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका पंचम है, ठीक है, बीए पंचम सेमेस्टर, सब्जेक्ट आपका यहाँ पर पढ़ लीजिए। प्रश्न पत्र का द्वितीय प्रश्न पत्र क्या है, प्रथम प्रश्न पत्र होता है द्वितीय, ठीक है, तो ये द्वितीय प्रश्न पत्र से जुड़े क्वेश्चन होंगे। और प्रश्न पत्र का नाम है द्वितीय का सामाजिक विज्ञान की शोध विधियाँ, इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। वस्तुनिष्ठता बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका उत्तर हम सिंपल भाषा में आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि तटस्थ निरीक्षण, ध्यान से सुनेंगे, तटस्थ निरीक्षण द्वारा तथ्यों यानी कि जो फैक्ट होते हैं एक तरीके से, ठीक है, तथ्यों का उनके वास्तविक रूप में, जैसा उनका एक रूप होता है वही रूप में, ठीक है, संकलन और विश्लेषण ही वस्तुनिष्ठता है। अगर इसको दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में समझे बिल्कुल आसान भाषा में, तो आप कह सकते हैं कि अपने स्वयं के विचार, आप, आपका नाम रमेश है, सुरेश है, जो भी है, ठीक है, दिव्या है या कीर्ति, जो भी आपका नाम है, ठीक है, तो आपके अपने स्वयं के जो विचार हैं, ठीक है, आशा है आपकी कुछ, ठीक है, आकांक्षा है और आपकी कुछ भावना है, ठीक है, और पूर्वाग्रह से प्रभावित ना होकर किसी भी तथ्य या घटना का उसके वास्तविक रूप में ही विश्लेषण करना ही वस्तुनिष्ठता कहलाता है, ठीक है, ठीक है, वास्तविक रूप में, वास्तव, जैसे कि मान लीजिए कि आप कोई कहीं मान लीजिए नाटक हो रहा तो उसमें आपने किसी, ए, मान लीजिए राजा का रोल किया, ठीक है, राजा का रोल किया, ये, ये तो नहीं कि आप हमेशा राजा ही रहेंगे, ठीक है, लेकिन आपका वास्तविक रूप क्या है, आपका एक इंसान, आम इंसान है और आप अपना घर और अपना सिस्टम में अपना रहते हैं, नौकरी करते हैं, आते जाते हैं, ठीक है, वो आप एक इंसान हैं, तो आपका उस वास्तविक रूप का विश्लेषण एवं, अ, वस्तुनिष्ठता जो होती है उसी को हम वस्तुनिष्ठता कहते हैं, ठीक है, विश्लेषण एवं जो उसकी एक प्रोसेस होता है, ठीक है, उसको ही हम वस्तुनिष्ठता कहेंगे, ठीक है। ये नहीं कि मान लीजिए कि आप राजा का पात्र या फिर आपका राजा का रोल हो गया तो आप हमेशा रहेंगे, आपका वास्तविक रूप तो आप एक इंसान ही है ना, तो वो वाला, ठीक है, तो उसी के वास्तविक रूप को ही विश्लेषण करना उसी चीज़ का, और उसी को वस्तुनिष्ठता कहेंगे। सिंपल सी परिभाषा, बाकी आप लोग को एक दो बार और इसको पढ़ना पड़ेगा उत्तर को, तभी आप समझ पाएंगे, एक बार में नहीं आएगा, ये मैं पहले से बता दे रहा हूँ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और यहाँ पर और भी परिभाषा है अलग-अलग, जो हमारे प्रमुख, अ, विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा है। तो यहाँ पर फिर चाइल्ड के अनुसार परिभाषा पढ़ लीजिएगा वस्तुनिष्ठता की, और ठीक है लोवेल जे कार के अनुसार जो आपको बेटर लगे वो आप तैयार कर लीजिए, जिसको आप आसान भाषा मिलेगी, ठीक है। मुझको जो आसान लगी तो मैंने प्रस्तुत कर दिया। अगला बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन प्रस्तुत होने जा रहा है, जो कि परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और इस बार भी आपके एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण है कि तुलनात्मक पद्धति, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं कंपेरेटिव, ठीक है, कंपेरेटिव मेथड। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आने की हंड्रेड परसेंट उम्मीद है, तो इस बार इसको जरूर तैयार करके जाइएगा, ठीक है। तो तुलनात्मक पद्धति इस प्रकार की पद्धति होती है, चलिए हम आपको बताते हैं। समाज विज्ञानों में, ठीक है, समाज में जो विज्ञान होते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं कि समाज विज्ञानों में सामाजिक घटनाओं के अध्ययन हेतु तुलनात्मक पद्धति। तो तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग वर्तमान समय में बहुत हो रहा है, यानी कहने का मतलब ये है सामाजिक समाज में जो घटनाएँ होती रहती हैं, ठीक है, कोई भी घटना हो, ठीक है, उसके अध्ययन हेतु तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग वर्तमान में बहुत हुआ है। मतलब कि किसी चीज़ से किसी चीज़ की तुलना करना, ठीक है, कि मान लीजिए कि ये रोड सही नहीं बनी है, ये रोड सही बनी है, ये ये जो आदमी है ये काफ़ी ज़्यादा पैसे वाला है, ये पैसा वाला नहीं है, ठीक है, और इसका घर बहुत अच्छा बना, इसका नहीं बना, तो तुलनात्मक वाली चीज़ें हैं, ठीक है। वर्तमान में ये सब बहुत ही बढ़ता जा रहा है, तुलना बहुत हो रही है आजकल एक दूसरे से, ठीक है। तो तुलनात्मक पद्धति के द्वारा एक ही समूह अथवा समाज में घटने वाली समान प्रकृति की सामाजिक घटनाओं या समस्याओं की परस्पर तुलना की जाती है और उनकी समानता और असमानता को ज्ञात किया जाता है, उसी को हम तुलनात्मक पद्धति या तुलनात्मक, ठीक है, मेथड कहेंगे। एक ही समाज में विभिन्न समस्याओं में घटने वाली घटनाओं अथवा विभिन्न समाज में विभिन्न स्थानों पर घटने वाली समान प्रकृति की घटनाओं का तुलनात्मक अध्ययन भी इस विधि द्वारा किया जाता है। यानी कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक ही समाज में, भाई एक ही शहर हो, ठीक है आपका, या फिर एक ही गाँव हो, ठीक है, एक ही शहर या एक ही गाँव में, ठीक है, विभिन्न समय में घटने वाली, मतलब कि जो मान लीजिए कोई घटना है, किसी का मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया, एग्जांपल ले सकते हैं, या फिर किसी के साथ कोई हादसा हो गया, ठीक है, कोई भी चीज़ ले लीजिए, ठीक है, तो वो चीज़ जो है ना वो एक ही, मतलब कि एक ही समाज में घटित घटती हो, एक ही समाज में घटती हो, लेकिन उसका जो समय है वो अलग-अलग हो, ठीक है। बाद में उसकी तुलना की जाए कि हाँ देखिए, मान लीजिए कि आपके दस घर पहले एक लोग का एक्सीडेंट हुआ, बगल में दो घर पीछे एक एक्सीडेंट हुआ दो दिन बाद, ठीक है, तो आप तुलना करेंगे कि उसका एक्सीडेंट बाइक से हुआ था, उसका एक्सीडेंट कार से हुआ था, लेकिन उसको तो ज़्यादा चोट लगी, उसको बहुत कम लगी, ये वाली पैटर्न, ठीक है। हालांकि ये जो कंपैरेटिव जो मेथड है, तुलनात्मक पद्धति, बहुत सारे विभिन्न क्षेत्रों में की जा सकती है, ना कि एक, एक एक्सीडेंट वाले केस में ही। ये तो मैं आपको एग्जाम्पल के तहत बता रहा हूँ, ओके। तो इस प्रकार लिखेंगे, ठीक है। समाज में विभिन्न समस्याओं में घटने वाली घटनाओं अथवा विभिन्न समाज में विभिन्न स्थानों पर, भाई कोई जरूरी एक ही स्थान पर थोड़ी होगी, बहुत अलग-अलग स्थान पे होगी, तो उससे उसका तुलना किया जाता है कि वो स्थान दूसरा था, इसका जो एक्सीडेंट हुआ वो हाईवे पे हुआ, उसका जो एक्सीडेंट हुआ छोटी सड़क थी वहाँ पर हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। बाकी पूरी परिभाषा है, आप पढ़ सकते हैं, और सिंपल परिभाषा और सिंपल सा मैंने उदाहरण देकर आपको समझा दिया, I hope समझ में आ गया होगा आपके। तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं आप एग्जाम में बना बना के, कोई डाउट वाली बात नहीं। बेशक लॉन्ग उत्तर आप सभी देखिए, इतना बड़ा उत्तर है कि आप इतना तैयार कर पाएंगे, बेस बिल्कुल नहीं। इसमें मेन मेन पॉइंट जो जो आपको मतलब कि मेन मेन पॉइंट है उनको आपको कैप्चर कर लेना, कैप्चर मतलब अपने माइंड में सेट कर लेना, पॉइंट कर लेना, उसके बाद वही आप एग्जाम में लिखेंगे, ठीक है। ऐसे ही तैयारी की जाती है, ओके। रट्टू नहीं मारा किया जाता, रट्टू कितना मार पाएंगे, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, लेकिन आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। और मेन पॉइंट आपको तैयार करने पड़ेगा, हाईलाइट तभी होगा। अगला क्वेश्चन है भैया केंद्रीय प्रवृत्ति। केंद्रीय प्रवृत्ति मतलब कि कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो केंद्रीय प्रवृत्ति, केंद्रीय प्रवृत्ति से तात्पर्य उस मान से है जो प्राप्त आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करता है, मतलब कि कोई मान लीजिए आंकड़ा है, ठीक है, मान लीजिए आप एग्जाम्पल के लिए आप कहेंगे कि भाई ये घर जो है ना, एक घर मान लीजिए कोई बना है मान लीजिए, ठीक है, उसमें प्लास्टर व्लास्टर नहीं है ना फर्श पड़ी हुई है, तो आप आंकड़ा लगाएंगे घर पे कि अगर कोई बोले कि ये कितने में तैयार हो जाएगा फर्श, घर तो बना है पहले से, फर्श और प्लास्टर का कितने में हो जाएगा पूरा रेडी, तो आप आंकड़ा बताएंगे कि हाँ भाई ये 1 लाख लगेगा, 2 लाख लगेगा, वही वाले आंकड़े की बात हो रही है, ठीक है। तो इसी प्रकार वाले आंकड़े की, तो आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करता है, अर्थात वह मान जो प्राप्त आंकड़ों में सबसे अधिक बार आया है, ठीक है, उसे ही हम कहेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति। या फिर अन्य शब्दों में बोले तो केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में प्रायः हमारा तात्पर्य औसत से होता है। केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में माध्यमान, माध्यक, ठीक है, माध्यांक और बहुलक को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। और गिलफोर्ड जो कि प्रमुख विद्वान हैं, समाजशास्त्री हैं, ने इन तीनों मापों के अलावा दो अन्य मापों की भी वर्णन किया है या फिर इसमें शामिल किया, जिनका नाम है गुणोत्तर माध्यमान और दूसरा है हरात्मक माध्यमान, को भी केंद्रीय प्रवृत्ति में सम्मिलित किया है। तो ये जो परिभाषा है वो अलग-अलग विद्वान, अलग-अलग समाजशास्त्री के अनुसार अलग-अलग है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप चाहें तो आप जिस प्रकार का, मतलब कि आपको जिस प्रकार का उदाहरण समझ में आए, जिस प्रकार की परिभाषा समझ में आए, उस प्रकार तैयार कर सकते हैं। पूरी प्रस्तुत है आप सभी की समझ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बिंदु रेखीय चित्र ग्राफ से आप क्या समझते हैं। ये कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं और बाकी इग्नोर भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ओके। जो ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरे नज़रिए से उनको मैं बेशक आपको बता दूंगा, इनको तैयार कर सकते हैं। बाकी इसमें दिए गए हर क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, लेकिन जो ज़्यादा आने के चांस हैं, ठीक है, उनके बारे में हम आपको जो सिलेक्ट कराएंगे, ठीक है। और दैव निर्दर्शन से क्या तात्पर्य है, ठीक है, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता, ओके। और ठीक है, संरच, ठीक है, संरचित प्रश्नावली ये महत्वपूर्ण है, ये परीक्षा में कई बार आ चुका है और इस बार भी आने की उम्मीद पूरी जता जा रही, हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो संरचित प्रश्नावली सामाजिक सर्वेक्षण अथवा अनुसंधान में प्रयोग की जाने वाली वह प्रश्नावली है जिसकी रचना वास्तविक अध्ययन आरंभ होने से पहले ही कर ली जाती है। मतलब कि जिसकी रचना वास्तविक, मतलब कि कोई चीज़ अध्ययन करना है मान लीजिए, ठीक है, किसी चीज़ के बारे में आपको जानकारी चाहिए, ठीक है, बुक का आपको अध्ययन करना है कोई, ठीक है, तो बुक का अध्ययन करने से पहले ही, ठीक है, आपको संरचित प्रश्नावली को जानना, मतलब कि आप संरचित प्रश्नावली आप जान लेंगे, ठीक है। तो ये मान लीजिए कोई बुक होती है तो उसमें सबसे पहले ये होता है भाई कि ये लेसन इस आ, मतलब कि पृष्ठ पे है, ये वाला आ, जो पैरा, मतलब कि ये जो लेसन है वो इस पैराग्राफ पे है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन इस पैरा, मतलब कि इस पार्ट, मतलब कि पार्ट नंबर पे है, ठीक है, पृष्ठ पे है, ठीक है। तो वही वाली बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले जब आप कोई बुक ओपन करते हैं तो उसमें लिखा रहता है कि भैया ये वाला लेसन इस पेज पे, ये वाला लेसन इस पेज पे, ठीक, वही वाली बात हो रही है यहाँ पर, ओके। तो इस प्रकार आप समझिए। और अगला पॉइंट है कि बाद में इसमें परिवर्तन नहीं किया जाता है। वीपी यंग, ये कि प्रमुख, ये भी समाजशास्त्री विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि संरचित प्रश्नावली वो होती है जिनमें निश्चित, स्पष्ट तथा पूर्व निर्धारित प्रश्नों के अतिरिक्त ऐसे प्रश्न भी सम्मिलित रहते हैं जो अपर्याप्त उत्तरों का स्पष्टीकरण करने या अधिक विस्तृत उत्तर प्राप्त करने के लिए आवश्यक समझे जाते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे संरचित, ठीक है, संरचित प्रश्नावली के बारे में, ठीक है, जिसकी रचना पहले से कर दी जाती है, ठीक है, कोई अध्ययन करने से पहले। ओके, अगला प्रश्न है कि जैसे मान लीजिए घर पर घर घर आपको कोई बनवाना तो घर बनने से पहले उसका मैप तैयार किया जाता है ना, बस वही वाले उदाहरण समझ लीजिए, ठीक है। और अगला है कि फैक्ट, जिनको तथ्य बोला जाता है, ठीक है, किसी घटना से संबंधित ऐसी जानकारी जिसके आधार पर निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं या सिद्धांत की जांच की जा सकती है, तथ्य या सामग्री या सम्मक डाटा कहलाते हैं। यह जानकारी ज्ञात या उपलब्ध आंकड़ों, सामग्री या सूचनाओं के रूप में होती है, ठीक है। तो जो फैक्ट होते हैं, तथ्य होते हैं, कोई घटना हो गई, ठीक है, तो उस घटना क्यों हो गई, कैसे हो गई, उसका निष्कर्ष मतलब छानबीन किया जाएगा, ठीक है, ठीक है। अ, उसके बाद उसमें जांच की जाएगी भैया हुआ क्या, कैसे हुआ, ठीक है। तो ये सामग्री सम्मक कहलाते हैं, जिसको हम लोग तथ्य बोलते हैं, ठीक है। यह जानकारी ज्ञात या उपलब्ध आंकड़ों, सामग्री या सूचनाओं के रूप में होती है। भाई मामला आपको पता चले कैसे हुआ, क्यों नहीं, क्यों हुआ, क्या इसका रीज़न था, क्या सामग्री थी, क्या नहीं थी, ये सब जानकारी आपको तभी मिलेंगी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। बहुलक भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी आने की पूरी उम्मीद है, ठीक है, और आएगा भी। बहुलक श्रेणी का वह पद है जो अधिकतम बार आता है, ठीक है। बहुलक किसी भी श्रेणी का वह पद है जो अधिकतम बार आता है, या श्रेणी के बहुल मूल्य का सर्वश्रेष्ठ प्रारूप प्रतिनिधि, मतलब कि ये श्रेणी का, कोई भी श्रेणी है, ठीक है, तो उसके बहुल मतलब कि बहुत ही सर्वश्रेष्ठ और सबसे बहुमूल्य ये चीज़ है, ठीक है, प्रारूपिक प्रतिनिधि, इसलिए बताया जा रहा है कि सर्वश्रेष्ठ है। यह एक ऐसा मूल्य है जो सचमुच फैशन कहा जा सकता है, ठीक है, एक तरीके से आप इसको फैशन भी कह सकते हैं, एक इस प्रकार का मूल्य है। तो बहुलक की परिभाषा अलग-अलग हमारे यहाँ पर विद्वानों ने दी है, आपको जो बेटर लगे आप तैयार कर सकते हैं। बाकी कुल मिला के प्रश्न की बात करें तो प्रश्न महत्वपूर्ण है। अगला भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको भी आप लोग तैयार कर लें। जो मेरे अनुसार परिभाषा आपको मुझे सिंपल लगी आपको प्रस्तुत करने, वो मैंने की है। बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि साक्षात्कार अनुसूची के बारे में बताइए, ठीक है। तो साक्षात्कार अनुसूची का प्रयोग एक लंबी प्रक्रिया है, क्योंकि अनुसूची निर्माण के बाद ही सूचना एकत्र करने की अनुसंधानकर्ता को विभिन्न अवसरों पर अनेक, ठीक है, अनेक कार्य करने पड़ते हैं। केवल अनुसूची की रचना कर लेने से मात्र से ही अध्ययन के लिए आवश्यक सूचनाएं संकलित नहीं की जा सकती, उसके लिए अनेक अवसरों से गुजरना पड़ता है, ठीक है। एक मतलब साक्षात्कार एक अनुसूची है जो कि एक बहुत लंबी प्रो मतलब कि लंबा प्रोसेस है, बहुत ही लंबी प्रक्रिया है, ठीक है। क्योंकि इसमें अनुसूची निर्माण के बाद एक मान लीजिए कोई सूची है, उसका निर्माण आपने कर दिया, कोई सूची मान लीजिए आपकी ग्राम सभा की लिस्टिंग है, कुछ भी है, लोगों का काउंटिंग है, ठीक, वो आपने कर लिया, ठीक है। उसके बाद उसमें अनुसंधान भी होता है, ठीक है। तो अनुसंधान के विभिन्न स्तर अनेक कार्य करते हैं। अनुसंधान मतलब कि उसमें रिसर्चिंग होगी, उसके बाद वो चीज़ें ना विभिन्न अलग-अलग कार्य करते हैं, ठीक है। और कोई सूची ही तैयार करने लेने से आप किसी चीज़ का अध्ययन नहीं कर सकते, उसके लिए आप लोगों को साक्षात्कार अनुसूची को भी तैयार करना पड़ता, उसके बारे में भी जानकारी लेनी पड़ती, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है, केवल अनुसूची की रचना कर लेने से मात्र ही अध्ययन के लिए आवश्यक सूचना संकलित नहीं हो जाती, जानकारी नहीं संकलित हो जाती, उसके लिए अनेक स्तरों से गुजरना पड़ता है, ठीक है। बहुत सारे स्टेप होते हैं, उनको जब आप खोल के जाएंगे तब आपको पता चलेगा। भाई कोई बुक है तो आपने ओपन किया, पहला पृष्ठ ओपन किया, दूसरा ओपन किया, तीसरा, चौथा ओपन किया, फिर पाँचवें में जाके आपको कहीं पता चलेगा कि हाँ ये पहला पार्ट है, ठीक है। तो ये जो ये बीच के जो स्टेप हैं एक दो तीन चार, इसको पार करने के बाद आपको लेसन मिला कि हाँ ये कबीरदास जी, ये रहीमदास या समाजशास्त्र का ये पहला लेसन है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर प्रस्तुत की गई। अगला है कि वर्गीकरण, बिल्कुल हम आपको आसान भाषा में, बिल्कुल आसान परिभाषा और आसान उदाहरण देकर समझाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन वर्गीकरण के बारे में जानते हैं। अगला प्रश्न भैया वर्गीकरण से जुड़ा। वर्गीकरण बहुत ही पॉपुलर और कॉमन क्वेश्चन है जो कि हर चीज़ में लगभग लगभग वर्गीकरण का यूज होता है, ठीक है। पहले परिभाषा जान लेते हैं फिर एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है। तो प्राप्त तथ्यों को उनकी समानताओं तथा भिन्नताओं के आधार पर व्यवस्थित ढंग से, ध्यान से सुनेंगे, व्यवस्थित ढंग से विभिन्न श्रेणियों में विभाजित करना ही वर्गीकरण कहलाता है। एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं, देखिए मान लीजिए कि आपके बाबा, आपके बाबा जी थे, ठीक है, मान लीजिए ये आपके बाबा हैं, ठीक है, तो ये यहाँ से हो गया। और बाबा जी के दो पुत्र हुए, एक इधर चला गया, एक इधर चला गया, ये बाबा जी हैं आपके, ठीक है, बाबा जी के दो पुत्र हुए, ठीक है, एक ये पुत्र और एक ये, दो पुत्र हो गए, ठीक है। और ये बड़ा पुत्र है, ये छोटा पुत्र है, तो बड़े पुत्र से भी दो पुत्र हुए, ठीक है, एक दो, और जो दूसरा, दूस, मतलब कि उनसे छोटे थे उनके एक पुत्री दो पुत्र हुए, एक दो तीन, ठीक है। इसी तरह ये जो है ना स्टेप बढ़ता जाएगा और ये स्टेप इधर भी ये बढ़ता ही जाएगा, इसी को कहेंगे हम वर्गीकरण। ये वर्गीकरण का बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही अच्छा उदाहरण है, ठीक है। तो इस प्रकार आप वर्गीकरण के बारे में लिखेंगे, ठीक है। अलग-अलग जो हमारे यहाँ पर समाजशास्त्री अलग-अलग विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। समांतर माध्य क्या है? समांतर माध्य या अंकगणितीय माध्य को माध्यमान भी कहते हैं। समांतर माध्य या फिर अंकगणितीय माध्य को हम माध्यमान भी कहते हैं। किसी अंक सामग्री के समस्त अंकों के योगफल को उन अंकों की संख्या से भाग देने पे जो भाग फल यानी कि जो भाग फल बचता है या प्राप्त होता है उसे माध्यमान कहते हैं। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए कोई अंक है, किसी अंक सामग्री के समस्त अंक मान लीजिए सभी का योग आपने किया वो पचास निकला, ठीक, को उनके अंक की संख्या से भाग दे, ठीक है, कि किसकी अंक, किसी अंक के, ठीक है, समस्त अंकों की योगफल को उनकी अंकों की संख्या से भाग दो, ठीक है, भाग दे दिया आपने, भाग देने के बाद कुछ शेष उसमें बचेगा, ठीक है, उसी को हम मध्यम मध्यमान कहेंगे। बस अलग अलग यहाँ पर देखिए, जैसे कि होरेसी क्रिस्ट के अनुसार इसकी परिभाषा अलग है और दूसरे प्रमुख विद्वान समाजशास्त्री जिनका नाम प्रोफेसर एफ सी मिल्स, इनके अनुसार अलग परिभाषा है। तो आप अलग अलग परिभाषा पढ़ सकते हैं, बहुत ही कॉमन, बहुत ही अच्छा प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है। प्राथमिक सम्मक ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है, आप चाहे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। उपकल्पना ये भी इतना महत्वपूर्ण है, कभी कदार आता हमेशा नहीं आता, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। वैज्ञानिक पद्धति के चरण ये महत्वपूर्ण है भैया। तो वैज्ञानिक के जो पद्धति होती हैं, कुछ मेथड्स होते हैं, ठीक है, उनके क्या क्या स्टेप, क्या क्या चरण हैं वो जानते हैं, ठीक है। तो हमारे एक प्रोफेसर पी वी यंग, ये प्रमुख विज्ञान है, वैज्ञानिक हैं और समाजशास्त्री हैं। इनके अनुसार वैज्ञानिक पद्धति के निम्नलिखित चरण हैं। पहला है अध्ययन समय का निरूपण, दूसरा है उपकल्पना का निर्माण करना, फिर है तथ्यों का संग्रह यानी कि स्टोरेज, ठीक है, तथ्यों का सुव्यवस्थित लेखन, कोई भी फैक्ट है, कोई भी चीज़ है, उसको एक अच्छे तरीके से मार्मिक ढंग से एक अच्छे वे में लेखन करना, तथ्यों का वर्गीकरण करना जो कि आपको बनाया था, वैज्ञानिक सामान्यीकरण। तो ये हैं वैज्ञानिक पद्धति के चरण। इन्हीं के माध्यम से जो विद्वान लोग होते हैं, फिर वैज्ञानिक या फिर समाजशास्त्री, वो किसी भी चीज़ का एक मतलब कि अच्छे ढंग से वर्णन करते हैं और अच्छे से उस चीज़ को बढ़ाते हैं और समझाते हैं ताकि लोग उसको जान सकें, ठीक है। तो इन्हीं माध्यमों के माध्यम से ये लोग एक अच्छी शिक्षा और एक अच्छी जानकारी दे पाते हैं, ठीक है, तभी ये लोग इतना ऊपर आ चुके हैं। कोई किसी चीज़ में जैसे कि sociology के क्षेत्र में इतना क्यों आया आगे, ठीक है, तो sociology के क्षेत्र में इन्होंने बहुत सारी अध्ययन किया, अध्ययन करने के बाद उस चीज़ को समझा, उसके बाद इसको स्टोर किया, उसको सुव्यवस्थित तरीके से लिखा, उसका वर्गीकरण किया। तो इन सभी जो पद्धति हैं इनका अध्ययन करने के बाद ही ये आज वैज्ञानिक कहलाए हैं, ठीक है, जो समाजशास्त्री पी, ठीक है, पी वी यंग है या फिर अन्य विद्वान है, ओके। अगले क्वेश्चन है कि सामाजिक सर्वेक्षण, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको जरूर रख के जाइएगा, ये परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है, ठीक है। तो सामाजिक सर, ठीक है, सर्वेक्षण वह प्रणाली या फिर वह सिस्टम है जो किसी सामाजिक जीवन या सामाजिक घटना या वैज्ञानिक पद्धति से निरीक्षण करता है। सामाजिक सर्वेक्षण को और अधिक स्पष्ट रूप से समझने के लिए विभिन्न विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषाओं को आप समझ सकते हैं, जो कि पहली जो परिभाषा है बोगार्डर्स के अनुसार है, ठीक है, इनको इन्होंने परिभाषा दी है, और दूसरी परिभाषा मार्क एब्रम्स के अनुसार है, इसकी परिभाषा इन्होंने दी है। तो आप दोनों परिभाषा पढ़ सकते हैं। समय ज़्यादा है इस नहीं है नहीं, और क्वेश्चन बहुत सारे हैं, तो मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहा हूँ। वेल्च के अनुसार भी इसकी परिभाषा है, अगले विद्वान है सिनपायोयांग, इनके अनुसार भी परिभाषा है, ठीक है। अगला प्रश्न जो प्रस्तुत होने जा रहा है ये भी महत्वपूर्ण है, प्रयोगात्मक शोध के बारे में प्रश्न आ सकता है, इसको भी आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अगला सारणीयन, ये इतना महत्वपूर्ण है, कभी आता कभी नहीं आता, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। अगला है कि संकेतीकरण, ये भी इतना महत्वपूर्ण है, कभी आता कभी नहीं आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं बेशक, ठीक है। अगला है कि माध्यिका, ये महत्वपूर्ण प्रश्न, ये प्रश्न आ जाएगा, ठीक है, इसको तैयार कर लेंगे, माध्यमिका, ठीक है, माध्यिका, ठीक है, माध्यिका बोलते हैं।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का जो कि आएगा ही आएगा कि सामाजिक अनुसंधान के चरण, क्योंकि यही आपके प्रश्न पत्र का भी नाम है, ठीक है। तो सामाजिक अनुसंधान के कुछ स्टेप है, कुछ चरण हैं जो कि आपके समस्त निम्नवत है, ठीक है। तो पहला है विषय निर्वचन, ठीक है, निर्वचन, और दूसरा अनुसंधान के क्षेत्र का निर्धारण करना कि कहाँ का रिसर्च किया रिसर्च किया जा सकता है। साहित्य का पूरा अनुकूलन मतलब कि दोबारा से उस चीज़ की जानकारी लेना पुनः, ठीक है, अवलोकन, क्षेत्रीय सर्वेक्षण करना, इकाइयों को निर्धारित एवं परिभाषित करना, इसी तरह के बहुत सारे चरण हैं जो कि आपको पढ़ लेना, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है। ओके, आप हमसे पाँच छः तैयार कर लेंगे। बहुत प्रश्नावली बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, प्रश्नावली के बारे में आपको बताने की आवश्यकता नहीं, आप अच्छे समझदार हैं, समझ गए भी होंगे, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट उम्मीद है प्रश्न के आने की, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिए। जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ ये सभी आपके प्रश्न आपकी परीक्षा में अति लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर में भी आ सकते हैं, इसलिए हम आपको बेसिक परिचय दे रहे हैं। बाकी इन प्रश्नों का उत्तर आप अपने अनुसार अच्छे डिटेल में लिखेंगे, क्योंकि ये आपके लघु उत्तर में भी आ सकता है, तो लघु उत्तर में आप कम से कम 200 शब्दों में लिखेंगे, दीर्घ उत्तर में आ गया तो कम से कम 500 शब्दों में लिखना पड़ेगा, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। साक्षात्कार ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन और टॉप लेवल का ये भी हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आएगा ही आएगा, इसको भी तैयार कर लेंगे आप सभी, ओके। माध्य ये आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, तो आप पढ़ें तो अगर इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। सामाजिक अनुसंधान की परिभाषा गारंटी वाला प्रश्न है, ये आएगा ही आएगा, क्योंकि यही आपके प्रश्न पत्र का नाम है, ठीक है। तो सामाजिक अनुसंधान, सामाजिक जीवन, सामाजिक संबंध, जो समाज की घटनाएँ होती हैं, तथ्यों के कारणों, अंतर संबंधों, प्रक्रियाओं आदि का वैज्ञानिक अध्ययन व विश्लेषण है, जिसे हम सामाजिक अनुसंधान यानी कि sociology या फिर सोशल रिसर्च बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कि इसकी परिभाषा, ठीक है। समाज में बहुत सारे अनुसंधान रिसर्च हुआ करते हैं सामाजिक जीवन में, सामाजिक जो संबंध हम लोगों का कोई भाईचारा है कि फिर, फिर हमारा रिश्ता है चाचा का किसी से भाई से, ठीक है, और किसी का मौसा से, किसी से मासी से, इसी तरह बहुत सारे संबंध हम लोगों के, घटनाओं, कुछ घटनाएँ भी होती रहती हैं, ठीक है, समय समय रहते हैं, ठीक है। तो उन सभी के जो फैक्ट होते हैं उनके कारणों को अंतर संबंध, ठीक है, इनकी जो प्रक्रियाएँ होती अंतर संबंध, ठीक है, अंदर जो संबंध होता है, ठीक है, सब चीज़ को मिला के प्रक्रियाओं यानी प्रोसेस होता है, ठीक है, पूरा आदि को वैज्ञानिक अध्ययन व विश्लेषण है, ठीक है, इन्हीं सभी का ये पूरा का पूरा विश्लेषण है, वैज्ञानिक अध्ययन व विश्लेषण है सामाजिक अनुसंधान, ठीक है। और अलग-अलग जो प्रमुख यहाँ पर विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा। सामाजिक अनुसंधान का महत्व ऊपर वाला क्वेश्चन और ये भी दोनों महत्वपूर्ण है, ठीक है, ठीक है। अन्वेषणात्मक शोध प्रारचना ये महत्वपूर्ण, ये मतलब कि आवश्यकता नहीं भी आ सकता है, ठीक है, इसकी कम उम्मीद है आने की। निदर्शन ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, ओके। अगला क्वेश्चन आपको जरूर तैयार करके जाना है, वर्णनात्मक शोध प्रारूप, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जो दिख रहा है वैयक्तिक अध्ययन पद्धति, ये हाई लेवल का क्वेश्चन है। आपको जो वैयक्तिक अध्ययन दिख रहा है ये कई बार परीक्षा में आ चुका है और इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है, तो इसको जरूर तैयार करके जाएगा ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिलेगी। वर्णनात्मक शोध प्रारूप, किसी चीज़ का वर्णन के रूप में शोध करना, सर्च करना, ठीक है। हमारे समाज में अनेक सामाजिक जीवन से संबंधित ऐसे पक्ष होते हैं जिनके संबंध में भूतकाल में किसी भी प्रकार का अध्ययन नहीं किया जाता, यानी पहले पे कोई अध्ययन नहीं होता, ठीक है। इस स्थिति में वास्तविक तथ्यों का संकलन जिस शोध के आधार पर किया जाता वह वर्णनात्मक शोध कहलाता है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक बेसहारा बच्चा है, ठीक है, जिसकी न माता है न पिता है, ठीक है, तो माता और उसके पिता नहीं है, तो वहाँ पर एक वर्णनात्मक शोध प्रारूप किया जाएगा, क्योंकि भाई उसके पीछ पहले का कोई अध्ययन ही नहीं, पता ही नहीं कि कौन माता है कौन पिता है, वो अनाथ है, ठीक है, तो वहीं से शुरू किया जाएगा जहाँ से वो अनाथ है, बस उसी के आगे से पूरा प्रोसेस उसका स्टार्ट होगा, क्योंकि उससे पहले के माता पिता उसके हैं ही नहीं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है। बाकी इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। सहभागी सहभागी अवलोकन ये भी इतना महत्वपूर्ण है, कभी आता कभी नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे। जो जो मैंने क्वेश्चन बताए, ठीक है, इनको आप जरूर तैयार करके जाएंगे। बाकी अगर आपके समय है आपके पास तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर मैंने बता ही दिया है और सभी प्रश्न का उत्तर है भी, आप तैयार कर लेंगे, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी आपके एग्जाम में। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। इस पीडीएफ को व्हाट्सएप पे और Telegram पे प्राप्त कर लीजिएगा, मैसेज कर दीजिएगा, हम दे देंगे, ठीक है। ओके, जय हिंद।